Hi winners, I hope you all are well. This side Rajeev Anand. Welcome to Crypto Marg YouTube channel, crypto का रास्ता। विनर्स, आज की वीडियो में आप लोगों से बात करेंगे terra luna के बारे में। लगातार terra luna से रिलेटेड अपडेट आप लोगों को Crypto Marg यूट्यूब चैनल पर मिल रहे हैं। According to coin market cap 233 global rank बन चुका था terra luna का। terra luna ने वापसी की है, अब terra luna आज की डेट में 206 रैंक पर चल रहा है। अगर आप लोग वॉच लिस्ट की बात करें तो लगभग 60,000 नई वॉच लिस्ट के अंदर ऐड हुआ है पिछले दो दिन से terra luna. प्राइस की बात करो तो आईएनआर में डॉट के बाद 02443 की सीरीज चल रही है और 24 आवर के अकॉर्डिंग अगर हम लोग कंपैरिजन करते हैं तो 44% terra luna बुलिश दिखाई दे रहा है। हालांकि कोई terra luna के हिसाब से बहुत बड़ा प्राइस नहीं है, लेकिन कहीं ना कहीं पर लोगों को यह राहत जरूर आ रही है कि प्राइस बहुत ज्यादा डाउन हो गया था और अब धीरे-धीरे करके प्राइस बढ़ रहा है। एक और सबसे बड़ी अच्छी न्यूज निकल कर आई है Indian exchange sun crypto की तरफ से। sun crypto Indian exchange में terra luna की ट्रेडिंग वापसी से स्टार्ट हो गई है। अगर आप लोग कल शाम तक बात करें तो कल शाम तक मिनिमम एक हजार रुपए से आप लोग ट्रेड कर सकते थे, लेकिन ट्रेडिंग पॉसिबल नहीं हो पा रही थी। कल शाम के बाद से मिनिमम अमाउंट ट्रेडिंग का हंड्रेड रुपीज कर दिया गया है और अब आप इजीली जाकर terra luna को Indian exchange sun crypto से बाय कर सकते हैं। सबसे पहले जानते हैं बाय करने का प्रोसीजर। आप भी जानते हैं इस टाइम पर जो बैंकिंग में प्रॉब्लम आ रही है तो बहुत सारी एक्सचेंजेस के अंदर आप लोग डायरेक्ट डिपॉजिट नहीं कर पा रहे हैं और यूपीआई का जो मेथड है वो बिल्कुल खत्म कर दिया गया है। तो अब आपको sun crypto एक्सचेंज में अगर मनी को डिपॉजिट करना है और crypto को बाय करना है तो उसका प्रोसीजर है कि आप सबसे पहले जो आप लोगों ने sun crypto एक्सचेंज में अपना बैंक जोड़ रखा है, सबसे पहले आप उस बैंक से sun crypto के ऑफिशियल अकाउंट के अंदर अपना पैसा ट्रांसफर कीजिए और जो यूटीआर नंबर है वो यूटीआर नंबर वहां पर आपको मैसेज दिया गया है। जैसे आप लोग बैंक में क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद आपको डेफिनेटली नीचे यूटीआर नंबर और कितना अमाउंट आपने ट्रांसफर किया है वो डिपॉजिट करना है और ओके पे क्लिक करना है। जब आप ओके पर क्लिक करते हैं तो आपको एक मैसेज आता है कि विद इन सिक्स आवर्स आपका जो मनी है वो कहीं ना कहीं पर आपके वॉलेट में ऐड हो जाती है और लगभग पांच से छह घंटे में ऐसा हो रहा है। कल शाम को मैंने भी ऐसा किया, एक हजार रुपए मैंने यूटीआर के थ्रू डाले कल दोपहर के आसपास और कल शाम को सात आठ बजे तक वो एक हजार रुपए मेरे sun crypto वॉलेट में दिखे। उसके बाद मैंने कुछ दो तीन कॉइन्स को बाय किया। लूना को भी मैंने बाय किया, लेकिन कहीं ना कहीं पर लूना की ट्रेडिंग बेशक स्टार्ट हो चुकी है। sun crypto Indian exchange में आप लोग हंड्रेड रुपीज से दोबारा लूना को बाय कर सकते हो। अच्छी न्यूज तो निकल कर आ रही है, लेकिन what about Luna exactly, ये लोग बहुत अच्छे तरीके से जानना चाहते हैं। अगर आप लोग terra ust के ऑफिशियल ट्विटर प्रोफाइल को देखेंगे तो यहां पर आप लोगों को मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, जो ब्लॉकचेन में होल्ड की प्रॉब्लम आई थी उसको भी रिज्यूम कर दिया गया है और कहीं ना कहीं पर लूना की ट्रेडिंग अब कई जगह पर फाइनली स्टार्ट होती दिख रही है। इवन अगर आप लोग बात करो कॉइन मार्केट कैप में, मार्केट ऑप्शन में बिनांस में ऑलरेडी बीयूएसडी में स्टार्ट हो चुका है, केयू कॉइन, एफटीएक्स और हुबई ग्लोबल के अंदर यूएसडीटी में अवेलेबल है, इवन बायबिट के अंदर भी यूएसडीटी में अवेलेबल है। इसके बाद अगर आप क्रैकन, क्यू कॉइन, बिटहम, क्रैकन, क्यू कॉइन, इन सब की बात करें तो कई जगह पर ust में अवेलेबल है, कहीं यूएसडी में अवेलेबल है।
80 तक लिस्टिंग जा चुकी थी डाउन होकर, लेकिन जब से दोबारा रिलिस्ट हुआ है, रिलिस्ट होने के बाद अब इस टाइम पर लूना की जो ओवरऑल लिस्टिंग है वो 99 तक पहुंच चुकी है। यानी कि 19 एक्सचेंज ने, सिर्फ बिनांस ने नहीं, बिनांस को देखते हुए जब उसकी लिक्विडिटी इंक्रीज हुई तो बिनांस को देखते हुए बाकी 19 एक्सचेंज ने दोबारा से रिलिस्ट कर दिया। ये crypto मार्केट की हिस्ट्री में पहली बार हुआ है कि डीलिस्ट होने के बाद एक कॉइन विद इन 24 our relist हो गया और 19 एक्सचेंज पर आप लोगों को एक बार फिर से दिखाई देने लग गया। लेकिन अब जानते हैं इतनी बड़ी पॉजिटिव न्यूज के बाद लूना के जो फाउंडर्स टीम है, लूना के फाउंडर्स और को फाउंडर, उनका क्या कहना है। अगर आप लोग उनका ऑफिशियल ट्विटर प्रोफाइल को अगर फॉलो करते हैं, डू नोन जिनका नाम है, जिनको ऑलरेडी ब्लू बैज वेरीफाई मिल चुका है, लगभग 8,11,000 से ज्यादा फॉलोअर हैं। यहां पर देखिए, यहां पर ये लोग कह रहे हैं कि हम जितने भी लूना के होल्डर्स हैं उनका पैसा वेस्ट नहीं होने देंगे और कहीं ना कहीं पर एक और नया कॉइन, लूना का एक और नया ऑल्टरनेट लेकर आने की बात कर रहे हैं। मतलब आप ये सोचिए, जब लूना की ट्रेडिंग स्टार्ट हो चुकी है, बिनांस ने एक्सेप्ट कर दिया है, तो अब इन्हें अपने terra luna में जो प्रॉब्लम्स आई थी उन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना चाहिए। दो तीन crypto एनालिस्ट से मेरी बात हुई, उन्होंने बोला राजीव लिक्विडिटी जो है वो बहुत ज्यादा मतलब अनकंट्रोलेबल सी हो गई है, इस वजह से हो सकता है कि लूना का दूसरा ऑल्टरनेट लेकर आना बेटर रहेगा। मुझे लगता है क्यों, मेरा सिंपल सा क्वेश्चन है क्यों, अगर आपका एक अच्छा भला stable token, stable coin down होता है तो ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको अप करना। अब आप पब्लिक को ये रिस्पॉन्स क्यों दे रहे हैं कि हम ऑल्टरनेट लाने की कोशिश कर रहे हैं? ऑल्टरनेट का मतलब ये हो गया कि अगर ऑल्टरनेट आता है और हम लोगों को वो ऑल्टरनेट से कोई सहारा ना मिला तो। हालांकि ट्वीट्स के अंदर एक और चीज बहुत क्लियर की गई है कि जब लूना डिप में जा रहा था ना, तो डिप से पहले जितने लोगों ने लूना को बाय करके रखा था उनको बेनिफिट मिलेगा, जितने नए लोग हैं उनको बेनिफिट नहीं मिलेगा। इसका क्या मतलब हुआ? मतलब जब तक लूना पांच छह हजार तक था, अगर मान लीजिए उसके 10 लाख होल्डर थे तो उन 10 लाख होल्डर को तो बेनिफिट मिल जाएगा, और जो विद इन 36 और 48 आवर जो लास्ट दो तीन के दो तीन दिन के अंदर नए होल्डर्स ऐड हुए उन्हें कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। और अब हम लोग कर क्या रहे हैं, हम लोग यहां पर जब Indian exchange sun crypto की बात करो या बिनांस में यूएसडीटी की बात करो या आप लोग कहीं पर भी जहां पर केयू कॉइन, एफटीएक्स ग्लोबल, जहां पर इस टाइम पर लूना अवेलेबल है यूएसडीटी में, लोग वहां पर बाय करते जा रहे हैं। Look at the price. हालांकि बिनांस यूएसडी के अंदर जो लिक्विडिटी निकल के आ रही है वो 633 निकल कर आ रही है, आप ध्यान दे दीजिए। केयू कॉइन के अंदर 385, एफटीएक्स के अंदर 352, हुआई ग्लोबल के अंदर 373, मतलब कहीं ना कहीं पर वर्ल्ड की टॉप 4 एक्सचेंज जो है वो 350 से ज्यादा लिक्विडिटी बता रही हैं, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ गड़बड़ यहां पर लूना कम्युनिटी से निकल कर आ रही है। अब वो गड़बड़ हो क्या सकती है? ऐसा ना हो कि इसकी ट्रेडिंग चलती रहे और जिंदगी में इसका आगे कभी प्राइस बढ़े ही ना।
हालांकि यह भी क्लियर कर दिया गया कि लूना की ऑफिशियल बर्निंग भी स्टार्ट हो चुकी है। अगर बर्निंग स्टार्ट हुई है तो प्राइस पंप क्यों नहीं कर रहा? तो हो सकता है कि इसकी टीम बैकएंड में कोई नया एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश कर रही है, लेकिन उस एक्सपेरिमेंट को करते करते यह ना हो कि जो नए होल्डर जुड़ रहे हैं, चाहे मैंने भी 200-300 रुपए का भी लूना खरीदा है एक एवरेज मेंटेन करने के लिए, मेरे पास लगभग 650 लूना थे। उस 650 लूना को मैंने कई बार 200 में बाय किया था, 150 में बाय किया था, 100 में बाय किया था, 60 रुपए में बाय किया था, 70 रुपए में बाय किया था, 5 रुपए में बाय किया था। तो एक एवरेज जो प्राइस मेरा मेंटेन हो रहा था वो मेरा भी 60-70 रुपए के आसपास जा रहा था। मुझे लगा कि अगर लूना का इतना डिप प्राइस आ गया तो मैंने फिर से 1000 रुपए के लूना बाय कर लिए और लगभग मेरे पास जो इस टाइम पर आ गए वो लगभग बन गए लगभग 8000 के आसपास। अब 8000 जो लूना मेरे पास बने हैं, मैंने तो एवरेज मेंटेन करने के लिए बाय करके रख लिया, हो सकता है आपने भी ऐसा किया हो। और मैं तो बहुत स्मॉल अमाउंट लगाता हूं crypto के अंदर, मैं अपने बार बार कमेंट देखता रहता हूं, लोग एक एक लाख पांच पांच लाख रुपए इन्वेस्ट करते हैं। तो आप सोचिए जब एवरेज मेंटेन करने के लिए हम लोगों ने तो ये वाला लूना बाय करके रख लिया, अब ये बोले कि लूना का नया वर्जन आ रहा है, वर्जन 2 आ रहा है या वर्जन 3 आ रहा है, नया अपग्रेड आ रहा है, आप इसको दूसरी जगह पे स्वैप कर लो, आप इसको कन्वर्ट कर लो, जैसा ऑलरेडी हम लोग सुनते आए हैं। पहले लोगों के पास बीटीटी होते हैं, बीटीटी बोलता है हम लोग नया टोकन लॉन्च कर रहे हैं, बीटीटीसी। बहुत सारे लोगों को ये गाइडेंस नहीं मिलती, प्रॉपर नॉलेज नहीं मिल पाती, उन्हें यह समझ नहीं आता how to convert. हम बातें करते रह जाते हैं कि बीटीटी बर्न हो रहा है, लोग यहां कंफ्यूज हो जाते हैं पुराना बर्न हो रहा है या नया बर्न हो रहा है। तो सेम कंडीशन मुझे आज जो है ना वो लूना में दिखाई दे रही है। हम लोग ये वाला लूना बाय करते जा रहे हैं, मैं भी कर रहा हूं, ऐसा नहीं है क्योंकि मैं भी कोई बहुत बड़ा एनालिस्ट नहीं हूं कि जो इन्होंने बोल दिया मैं मान लिया, ठीक है, मैं भी आप लोगों की तरह हूं। मैंने भी इस टाइम पर लूना बाय कर लिया अपना एवरेज मेंटेन करने के लिए। इस टाइम पर मेरा, मेरे पास भी लगभग 4 से 5 रुपए में या लगभग 2 या 3 रुपए में अगर मैं एवरेज निकालूं तो 8000 luna coin बन चुके हैं। लेकिन अब आप यहां पर देखिए, हम लोग तो अपना एवरेज मेंटेन करने के लिए जल्दी से जल्दी लूना को बाय करते जा रहे हैं क्योंकि ऐसा प्राइस कभी देखने को नहीं मिला। और थोड़े टाइम बाद पता लगे लूना कम्युनिटी ने, लूना प्रोटोकॉल ने एक नया टोकन अपग्रेड कर दिया है। अब आप क्या करो, अब आप जाकर ना वो वाला बाय कर लो, पुराने वाला छोड़ दो। उसके बाद जब बर्निंग की बातें होंगी तो हमें ये कंफ्यूज हो जाएंगे पुरानी बर्निंग हो रही है या नई बर्निंग हो रही है। तो ओवरऑल इस पूरी की पूरी कम्युनिटी ने पिछले 3 दिन से ना सिर्फ और सिर्फ कंफ्यूज कर रखा है। इसके अलावा लूना कम्युनिटी कुछ कर नहीं रही है। अब इनके जो फाउंडर हैं उनकी तरफ से सेंटिमेंटल ट्वीट्स तो आने स्टार्ट हो गए हैं, लेकिन यार ये अल्टीमेटली बिजनेसमैन है। सेंटिमेंटल ट्वीट किस लिए है? क्योंकि बच जाए, बच क्या जाए, आज तक पता ही नहीं है इनके फाउंडर हैं कौन। ये डूनो नाम का एक, अ, प्रोफाइल बना रखा है और वहां पर एक एनएफटी टाइप की पिक्चर लगा रखी है। एग्जैक्टली इनकी कोई फोटो नहीं जानता, एग्जैक्टली इनको आज तक किसी ने देखा नहीं। अच्छा, दूसरा एक और काम करते हैं हम लोग ना, टेरा मनी जो लूना की ऑफिशियल वेबसाइट है इसको भी विजिट कर लेते हैं। अगर यहां पर, यहां पर हमें कहीं ना कहीं पर फाउंडर्स की फोटो दिखाई दे तो हमें कहीं ना कहीं विश्वास तो बने। अब यहां देखिए, यहां कोई अबाउट अ सेक्शन आपको दिख रहा है? यहां पर अगर मैं इंट्रो टू टेरा करूं, यहां पे कोई टीम का कोई फोटो हो जिससे हमें पता लगे कि हां भाई सच में यहां पर एक टीम है। अब देखिए यहां पर मुझे नहीं लगता कि कोई भी टीम का ऑप्शन है, contact, career, white paper, academy, कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा।
तो इससे मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि मैं इनके ऊपर विश्वास करूं या ना करूं। हम लोग लूना तो बाय करते जा रहे हैं, इंडियन एक्सचेंजेस में भी स्टार्ट हो गया, लेकिन हमें क्या पर्सनली बेनिफिट मिलेगा? मुझे डाउट हो रहा है कि कहीं कल को ये लूना का नया वर्जन निकाल दे और बोले कि भैया आप कन्वर्ट कर लो। कन्वर्ट करने के लिए प्रोसीजर भी बता दें, आपकी जिन एक्सचेंजेस पे आपने बाय करके रखा है वो ऑटोमेटिक कन्वर्ट कर देंगी, और जब एक्सचेंज कन्वर्ट करने की बारी आएंगी तो हो सकता है सेफ मून की तरह हो जाए। सेफ मून सारी दुनिया ने बाय करके रखा था, जब सेफ मून में सत्रह अठारह हजार परसेंट का अचानक से पंप दिखाई दिया तो इनका वी टू निकल गया, लोगों को पैसे नहीं मिलते हैं। अब आप यहां पर यह सोचिए कि क्या लूना के साथ ऐसा नहीं हो सकता? इन्होंने बोला कि पुराना लूना जो है भैया वो इकोसिस्टम में गड़बड़ हो गई थी या बर्निंग में कोई प्रॉब्लम आ गई थी या ब्लॉकचेन हॉल्ट हो गई थी, वो खत्म कर दो, हम लोगों ने नया वी टू लॉन्च कर दिया, नया अपग्रेड कर दिया, आप उसको जाके बाय कर लो और आपकी एक्सचेंज ऑटोमेटिक कन्वर्ट कर देंगी। जब तक कन्वर्जन प्रोसेस स्टार्ट होगा दो तीन एक्सचेंज में स्टार्टिंग में आ जाएगा, प्राइस बीस तीस हजार पचास हजार परसेंट पंप कर जाएगा और हमारे जैसे लोग फिर से देखते रह जाएंगे। आज मैं बिल्कुल दिल की बातें बोल रहा हूं आपके साथ, जो आपको फील होता है सच में वो मुझे भी फील होता है। तो सोचिए अगर लूना के साथ ऐसा हुआ तो हम सब मिलकर क्या एक्शन लेंगे। मेरे हिसाब से एक एक्शन बनता है, जो ये फाउंडर का ऑफिशियल ट्विटर प्रोफाइल है और ये जो टेरा का ऑफिशियल ट्विटर प्रोफाइल है ना, यहां पे कमेंट कर करके इतना हंगामा मचा देना है कि ये मजबूर हो जाए अपना ऑफिशियल प्रोफाइल को बंद करने में, या फिर इन्हें हमें प्रॉपर आंसर देना पड़ेगा और वो आंसर इनको ट्वीट के थ्रू देना पड़ेगा ताकि हम यूट्यूबर्स मिलके भी दुनिया तक लूना का असलियत पहुंचा सकें कि लोग क्यों परेशान होते हैं। यार अपने घर से हम अपनी सेविंग्स लगा रहे हैं जस्ट फॉर द होप कि हमें crypto से कुछ ना कुछ कमाने का मिले, और crypto टोकन हमारे साथ ऐसे कर रहे हैं, वर्ल्ड के टॉप 15 टोकन में से अगर हमारे साथ ऐसा होने लग जाएगा तो कहां से एक आम आदमी crypto में कमा पाएगा? मतलब ऊपर के जो टॉप के दो दस बारह लोग बैठे होंगे बस वही गेम खेलते जाएंगे, बाकी सब लोग तो अपने घर की सेविंग उठा उठा के लगाते जा रहे हैं, पैसा किसी को मिल नहीं रहा। तो भैया बहुत सोच समझ के एक्शन लेंगे और मिलकर एक्शन लेंगे इस बार अगर इन्होंने कुछ गड़बड़ की, क्योंकि सेफ मून के टाइम पर ज्यादा हाइप हुई लेकिन परेशान बहुत हुए लोग, लेकिन कुछ कर नहीं पाए। सेम एक्साई इन्फिनिटी के टाइम पर हो गया, सेम और किसी टोकन के नाम पर हो जाता है। अब terra luna की बारी आ गई और डेफिनेटली सात हजार रुपए का टोकन अगर एक एक रुपए में मिलने लग जाएगा या एक रुपया छोड़ो पांच पांच पैसे में मिलने लग जाएगा तो कौन छोड़ेगा वर्ल्ड वाइड। लेकिन यहां पर सिर्फ टॉप की कंपनीज जो है वो पैसा कमा जाती हैं, सारा पैसा कमा के बैठ गए, अब सेंटिमेंटल ट्वीट करने शुरू कर दिए। क्यों भाई? तो भैया अपने से तो ये बर्दाश्त हो नहीं रहा, अगर आप लोगों से बर्दाश्त हो रहा तो आप लोग जानो, लेकिन मैं आपको यह कंफर्म देता हूं कि अगर यहां पर कुछ गड़बड़ हो गई ना इस बार, तो इस ट्विटर पर मैं इतना धमाका मचा दूंगा ना, मैं अपनी तो गारंटी दे रहा हूं। और ऐसी ऐसी वीडियोस बनाऊंगा इनकी कंटेंट की, ये मजबूर हो जाएंगे। मेरी एक वीडियो सुन ली ना इस टेरा कम्युनिटी ने, तो या तो ये छोड़ के भागेगी या सबका पैसा रिटर्न करेगी जो आज तक लोगों ने लगाया है। Thank you so much for watching this video and please do subscribe Crypto Marg YouTube channel for more updates. Thank you so much.